हाय फ्रेंड्स, मैं गुंजन, मैं आपका स्वागत करती हूँ भाग्यलक्ष्मी अन्नपूर्णा किचन में। आज हम बनाएंगे गाजर के हलवे बिल्कुल सिंपल तरीके से और इजी तरीके से बनाएंगे। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना इस तरीके से और बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनेगी ये। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, झटपट बन जाएगी और सभी को बहुत पसंद आएगी। तो आप क्विक तरीके से बनाओ। तो चलिए चलते हैं बनाने के लिए। बनाने के लिए हमने गाजर ले लिया है और गाजर को टुकड़ों में काट लिया अच्छे से धो के। तो आप देख सकते हो हमने इसे ना ही घिसा है ना ही कुछ भी, सिंपल तरीके से बनाया है। और हमने दूध ले लिया है, इसमें हमने एक गिलास दूध डाला है और छाली के साथ ही डाला है, मलाई के साथ डालें तो जिससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप ज़रूर एक बार इस तरीके से डालें। तो इसमें हमने मलाई वादार दूध डाल दिया है एक गिलास और अब तो एक इसमें हमने चीनी भी डाल दिया है साथ में ही। तो चीनी भी हम अंदाजे से डालेंगे, जो मीठा होने के बाद डालेंगे तो गाजर भी मीठा होता है, अपन अपने अंदाज़ों से डालें। तो आप देख सकते हो हमने एक चम्मच इसी में घी ऐड कर दिया है। तो इसमें ही हमने घी भी ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से अब ढक्कन लगा के हम छः विसल आने तक इसको पकाएंगे बहुत अच्छे से। छः विसल आने देंगे और जब कुकर बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडी हो जाए तब इसको खोलेंगे। तो आप देख सकते हो छः से सात विसल आप लगा लो, जिससे सॉफ्ट हो जाएंगे हमारे सारे गाजर, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे और दूध भी हमारा सूख जाएगा। इसमें जो एक्स्ट्रा पानी मॉइस्चराइज होता है वो भी सूख जाता है। तो आप देख सकते हो मेरा थोड़ा इसको मैश करेंगे पटेटो मैशर से अच्छे से, जिससे ये बहुत अच्छे से मैश हो जाए। तो आप पतले पतले गाजर लें जिससे जिसमें रेशे नहीं रहेंगे और बहुत अच्छे से ये गाजर के हलवे बन के तैयार हो जाए। तो पटेटो मैशर से हम इसको मैश कर दे रहे हैं, बिल्कुल नीचे में रख के हम बहुत अच्छे से इसको मैश करेंगे। तो आप देख सकते हो हमने बहुत अच्छे से इसको मैश कर लिया है। तो बहुत अच्छे से हमने इसको मैश कर दिया है। तो फिर अब ये मैश हो चुका है तो हम फिर से इसको गैस पे चढ़ाएंगे और इसको अच्छे से सूखने तक फ्राई करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें और ऑल बटन पे भी ज़रूर दबाएं जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो आप फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी ज़रूर करना और आप ये भी बताना जो आपको ये रेसिपी कैसी लगी और कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना और भी हम क्या आपको इंटरेस्टिंग रेसिपी ला के दें तो आप ज़रूर से ज़रूर बना बताना और हम ट्राई कर लेंगे, ज़रूर से ट्राई करेंगे। तो आप देख सकते हो हमने थोड़ी सी घी फिर से डाली थी, अगर आपको इच्छा हो तो डालो वरना स्किप कर दो। आप चाहे तो पहले भी घी नहीं डाल सकते, आप हेल्दी खाना चाहते हो तो पहले से भी घी नहीं डालोगे तो चलेगा, बिना घी का भी बन सकता है ये, तो ज़रूरी नहीं है इसमें घी पड़ता ही है, बिना घी का भी आप बना सकते हो। तो इस तरीके से हम इसको मैश करते हुए इसे फ्राई करते रहेंगे।
तो आप और भी अगर हमारी रेसिपी आप पसंद करते हो और चाह देखना चाहते हो तो आई बटन पे ज़रूर क्लिक करना। हमने और भी रेसिपी का डाला है तो हमारे चैनल पे विजिट ज़रूर करना एक बार। अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो आप देख सकते हो लगभग हमारा ये पानी सूख चुका है और अब हमने स्पैचुला ले लिया है और इसको अच्छे से हम फ्राई कर रहे हैं। तो बिल्कुल अच्छे से हम फ्राई करेंगे इसको। बिल्कुल जब ये लाल हो जाए, सूख जाए बिल्कुल अच्छे से, तब हम इसको उतारेंगे। तब तक इसे अच्छे से हम फ्राई करते रहेंगे। पानी बिल्कुल सुखा देंगे इसका। तो इसमें अब हम ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो आप ऐड कर सकते हो। तो हमने इसमें किशमिश डाल दिया है और इसमें अब हम काजू डाल देंगे। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो, आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप डाल सकते हो भरपूर मात्रा में। और ये गाजर का हलवा बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्दी भी होती है। ठंडी में खाना ही चाहिए, तो गर्म भी होता है ये, तो ठंडे में खाना चाहिए। तो हमने काजू डाल दिया, इसको टुकड़ों में तोड़ दिया है अच्छे से और इसमें डाल देंगे। तो इसको अच्छे से तोड़ के हम इसमें मिक्स कर दे रहे हैं। तो आप देख सकते हो हमने बहुत अच्छे से इसको फ्राई कर लिया है। तो इस तरीके से जब तक हमारे कढ़ाई या कुकर छोड़ ना दे तब तक हम इसको अच्छे से कुकर में ही फ्राई करते रहेंगे। तो आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से ये बन चुका है। तो आप इसे सर्व कर सकते हो मिनटों में बना के, फैमिली फ्रेंड्स किसी को भी सर्व करो और सभी आपकी तारीफ़ें करते ना थकेंगे। ऑथेंटिक तरीके से भी बहुत ही अच्छा ये तरीका है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और बहुत ही टेस्टी डिलीशियस बनती है। तो एक बार ज़रूर अपने फैमिली फ्रेंड में ट्राई करके देखना। तो ज़रूर बनाओ अपने घर में और सभी की तारीफ़ें बटोरो। Thank you for watching video.